एकदम से नो मेकप मेकप लुक से कैसे मुझे इतना सारा मेकप करना पड़ा चलो आज उसकी स्टोरी में आपको बताती हूँ तो यहाँ पर में तयार होती मेरी एक डांस फंक्शन के लिए जहाँ पर मेरा फुल फेस मेकप होने वाला था और यहाँ पर जितने भी चीज आप देख रहे हैं बिल्कुल भी ब्रैंडेड नहीं है एकदम नॉर्मल जो प्रोग्राम्स में यूज होते हैं यूजली तो कलर्स है तो वैसे जो भी कहो उसी से करना पड़ा मेकप तो पहले स्टार्ट होआ मेरा फेस का बेस मेकप जहाँ पर कोई प्राइमर या मॉश्यराइ मतलब में पैचान में तब ही से नहीं आ रही थी और इसका जो कलर था ना जो शेट था वो मेरी स्किन टोन से बहुत ही जादा लाइट था वैसे मैं आपको बता दू ऐसे मेकप में नहीं करूंगी तो स्टेज पर दिखाए नहीं देता है यूजली इस फंक्शन के लिए ज और यहां पर बहुत देर तक मुझे बैटना पड़ा था यार फिर स्टार्ट हुआ मेरा आइब्राउज और देखो कितना बड़ा बन गया मेरा वह भी ब्लैक कलर की काजिल के साथ मैं तो कभी नहीं लगाते हूं मैं अमेशा ब्राउन कलर यूज करती हूं पर क्या करे कु के साथ मेरी आया मतब जो आइब्रा हो जो अच्छे से दिखें फिर कट क्रीस बनाया गया मेरी आइज के उपर वन उसके उपर एक गोल्डन कलर का शिमर आईशाडव प्लेस किया गया दोनों आइज के उपर और भाया के टैटू तो देखो इसको अब मिस मत करना बहुत ही प्रैप प्यारे हैं फिर उसके बाद दोनों कलर को अच्छी तरीके से मिक्स्ट किया गया और उसके बाद लगड़ा था काजल और मेरी आइज और मेरी गर्दन के हालत बहुत जादा खड़ाव हो गई थी और फिर देखो यहां पर जो मेरी आइज है जो हाती के तरह चोट चोटे थे और फिर से देखो इनका यह टैटू एनिवेस जो हाती की तरह चोटे चोटे मेरे आइज है हुड़ेड आइज है और उन्होंने कितना लंबा एक दम बढ़ा सा आई बना लिया पर उनका हाथ का काम मुझे बहुत अच्छा लगा वो जो ब्रश के साथ बना रहे मुझे यह मिझे थोड़ा चाच्छा लगा और मेरी फेस के हाला देखो में बहुत जादा टायर्ट हो गई थी और एंड में किया गया थोड़ा बहुत जो फ्लॉस थे ना उसको उन्होंने थोड़ा सा टच अप किया उसके बाद हो रही थी मेरी कॉंटॉरिंग फेस की ऐस मेकप करूंगे में कभी मैंने नहीं सोचा था इसके बाद लग गया मेरा फेस पर ब्लश जो मेरा बहुत ही फेवरेट पार्टे और मेरी गर्दन अकर गई थी और फिर लगा मेरी फेस के ओपर हाईलाइटर और फेस देको इतना चमक रहे सची पताओ मैं खुद पहचान मे नहीं आ रहे थी और यह लग गया फिर लिप्स्टिक और यह कोई लिप्स्टिक नहीं यह यह कलर था वैसे आपने मुझे देखा होगा कि मैं हमेशे न्यूट कलर लगाती हूँ लेकिन यहाँ पर एक तुम डार्क रेट कलर जो में यूजली नहीं लगाती हूँ वो लगा अब यह जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा न तो अच्छा लगेगा देखो यह मेरा कॉस्ट्यूम ऐसे मेने महाराष्ट्यन स्टाइल में सारी पहना था और उसके बाद बहुत सारा गहना हम लोग को पहना गया बहुत सारी लोग हम लोग को हेल्प कर रहे थे और फाइनल बाइ